प्रोजेक्टाइल मोशन के नाम से जानते हैं प्रोजेक्टाइल मोशन का मतलब क्या है पहले मैं समझा दूँ एक बहुत सिंपल सी बात है प्रोजेक्टाइल मोशन में क्या होता है जैसे माली जी एक पत्थर है चौक है ठीक है और इसको मैंने ऐसे ऐसे फेक दिया अब अगर मैं इसको ऐसे फेक आप तो ये पर्टिकुलर पाथ में जाएगा वह जो पात होगा ऐसा तो नहीं कि ये पत्र ऐसे गया tu windER जाने लागा कि इस पीकिलर कि प्लेज़ाय में यार जैसे मालुभ मैं इधर फैको उपर मालव यह इस तरह फैक हूँ अगर द्यहान से आप देखें तो जो जो भी होगा होगा या नीए एक पीकुलर को ऐसे फेक देंगे माले ये नीचे फेका तो सीधी लाइन में जाएगा और उपर फेक देंगे तो भी देखिए सीधी लाइन में लेकिन अगर तिरचा फेक दिया हमने इसको थुड़ा एंगल बना के फेज दिया तो ये कवर्ड पात में चलने लगता है वही पात प्रजेक्टाइल मोशन के इंदर हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं सबसे पहले चीज तो it is motion in a plane ये plane का motion है और ये particle projectile motion तभी perform करता है जब इसको obliquely फेका जाता है, तिरच्छा फेका जाता है, अगर मैं इससे सीधे नीचे या सीधे उपर फेकूंगा, तो path straight line होगा, लेकिन अगर तिरच्छा फेकूंगा, तो ये particle projectile motion करेगा, चिक है? तो, मैं इसको लिख सकता हूँ, the particle performs the particle performs projectile motion the particle performs projectile motion if if it is thrown obliquely obliquely अगर हम इसको तिरच्छा फेकेंगे, oblique फेकेंगे, तब ये particle projectile motion को perform करता है, और ये एक plane में motion का example होता है इसा होगा, वैसे तो इसका path parabolic होता है, हम इसको प्रूब भी करेंगे, लेकिन अभी फिलाल, जैसे माल लिजे, ये x-axis है, ये y-axis है, और हमने एक particle को, ये वेलास्टी से फेक दिया, theta angle, theta को हम कहते है, angle of projection, प्रक्षेपन कोड इंदी में कहा जाता है, theta angle पे ये वेलास्ट इसी समय को हम लोग कहते है, time of flight, उड़ायन काल, पाड़ किल यहां से यहां तक जाने में जो भी समय लेगा, उसे हम time of flight कहते है, यहां से यहां तक जो इसका horizontal displacement होता है, जो इसका 36 देशा में विस्थापन होता है, इसे हम लोग range कहते है, और ये चीज जो होती है, यहां से यहां तक जो अधिक सदिक उचाई जाता है, इसे हम maximum height edge से दिखाते हैं, यह चीज इसकी horizontal range कही जाएगी, आर से दिखाते हैं, और यहां से यहां तक जाने में जो समय लगा है, इस समय को हम time of flight कहते हैं, अब अगर हम projectile motion को analyze करना चाहते हैं, तो velocity के अलग components होते हैं, acceleration का ज प्रजेक्टाइल मोशन के जो NLC समय ने जैसा आपको बताया कि पूरा पिरो गैलीलियो ने करी थी, और गैलीलियो ने एक बड़ा famous statement दिया था, उसी statement के basis पर हम projectile motion को analyze करते हैं, गैलीलियो का statement क्या था, वो statement यह था, बहुत simple था statement है, लेकिन पूरा projectile motion उसी statement के उपर टिक ना पड़ता है, तो उन सब में यह गैलीलियो का statement यूज होता है, गैलीलियो का statement क्या होता है, यह मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ, गैलीलियो स्टेट्मेंट, statement, simple सा statement है क्या लेकिन पूरा था, कि जब भी कोई particle projectile motion कर रहा होता है, तो projectile motion के दरान, जो motion के perpendicular components होते हैं, they do not affect each other, motion के perpendicular components एक दूसरे को effect नहीं करेंगे, यानि की, जो displacement का एक्स component है, वो velocity के x component पर depend करेगा, और velocity का x component, acceleration के x component पर depend करेगा, जो x component है, वो धूसरे को depend करेंगे, लेकिन y को influence नहीं करेंगे. उसी तरह जो y component, जिसे velocity का y component जो है, वो एक दूसरे पर डिपेंड नहीं करते हैं या एक दूसरे को इंफ्लूएंस नहीं करते हैं जो मोशन के परपेंडिकुलर कंपोनेंस होते हैं उनके जो परपेंडिकुलर कंपोनेंस हैं उनके जो परपेंडिकुलर कंपोनेंस होते हैं वो एक दूसरे को एफेक्ट नहीं कर कर वाती है ठीक है तो और इसके मदद से हम लोग पूरे प्रोजेक्टाइल मोशन को एनलयाईज करते हैं तो गलीलियो का स्टेट्मेंट क्या है दर पलें डिकुलर तो पलेंडिकुलर कंपोनेंट्स ऑफ दर पैरामीटर्स ऑफ मोशन perpendicular components of the parameters of motion do not affect each other the perpendicular components of the parameters of motion do not affect each other those perpendicular components of the Nico perpendicular components are not affect each other самое. x lawless x different dependant regarding this y Additionally, यह नहीं चेंज कर सकता है, यह तो एक statement हो गया, इस statement का मतलब क्या है, अब मैं इसका मतलब आपको बताने जा रहा हूं, जैसे माल लेते हैं, कि यह particle जा रहा है, तो इस particle की initially x direction में जो velocity थी उसको मैं ux माल लेता हूं, और initially y direction में जो velocity थी उसको मैं ui माल लेता हूं, तो अग is equal to u cos theta, जो u y आएगा, यह u sin theta के बरावर हो जाएगा, यह शुरू में velocity थी, टी समय के बाद क्या होगी, हम देखेंगे अब एक्सेलेशन देखा जाए इसका, अगर आप देखें ध्यान से, तो यह particle जो है, इसको धरती तो हमेशा नीचे कीचेगी, तो acceleration तो इसका हमेशा होगा, उसको मैं माइनेस जी भोल सकता हूँ, acceleration का x component 0 होगा, और acceleration का y component माइनेस जी के बरावर हो जाएगा, तो अब हम इसको component में, यह पूरा chapter जब हम analyze करेंगे ना, तो component component खेलेंगे, x वाला सारा अलग रखेंगे, y वाला सारा अलग रखेंगे, और उसके हिसाब से हर जो acceleration का x component आएगा, वो 0 आएगा, acceleration का y component आएगा, जो कि मैंने यहां लिखा हुआ है, अगर मैं velocity का x component लिखना चाहूं, तो देखें क्या होगा, vx is equal to u plus 80 होता है, तो हम x direction में अलग लगाएंगे, अब सारे equation y direction में अलग लगाएंगे, तो अगर हम ऐसा कर क्यों रहें, क्योंक y direction का y direction का y direction का straight line, तो गयलियो का statement है, उसने projectile motion को 2 straight line motion में तो दिया, एक मान लोगी पत्थर ऐसे जा रहा है, और एक उपर जाके नीचे आ जा रहा है, तो अब मैं दोनों की अलग analysis करूँगा, तो basically मुझे 2 straight line motion पढ़ने, तो जैसे vx हो गया, v बराबर u plus 80 में x direction में लग अब ध्यान से देखे, x to 0 है, x 0 है, इसका मतलब क्या हुआ, कि vx जो है, वो किसके बराबर जाएगा, u cos theta, एक बड़ी interesting बात और important बात यहां से आती है, कि जब भी projectile motion होता है, तो projectile motion के अंदर, हम लोग, अच्छा air resistance वगर हमने एक नूर किया हुआ है, यह सब air resistance और वाक कि हर तूसरे या तीसरे सवाल में यह बात काम आती है, कि x 0 है, x direction में अगर acceleration नहीं है, तो projectile motion में x direction में जो velocity है, वो नहीं change होती है, या x direction का मतलब horizontal velocity, यह horizontal है, तो मैं इस बात को note डाल के लिखता हूँ, यह काम के बात है, कि यह vx आ गया, vx u cos theta के बड़ाबर आ गया, और u cos theta होने का मतलब यह है, कि यह constant हो गया, इसकी value समय के साब से बतल नहीं रही, तो मैं इस बात को ऐसे लेकूंगा, horizontal component of velocity does not change, horizontal component of velocity does not change in projectile motion, velocity का जो horizontal component है, वो projectile motion में बदलता ही नहीं है, क्योंकि x direction में acceleration नहीं है, तो x direction में velocity constant रहेगी, तो velocity का जो horizontal component है, वो नहीं मतलता है, देखें, ax 0 है, ay minus g के बड़ाबर है, vx जो है, u cos theta है, चलो मैं यहां से vy y में निकालता हूं, vy y निकालोंगा मैं, बिल्कुल vy y किसके बड़ाबर होगा, u y plus ay into t, इसका मतलब यह है, कि velocity का जो y component आएगा, वो u y जो है, वो तो हो गया, u sin theta, ay जो है, वो minus g है, into t, तो जहां से देखें, वेलास्टी का y component बदलना है, वेलास्टी का जो y component है, वो u sin theta minus gt है, जैसे जैसे समय की value बढ़ेगी, वैसे वैसे v y गटेगा, एक ऐसे मोगा आता है, कि समय बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो v y ने negative आने का मतलब का है, जैसे माली जे पार्टिकल उपर जा रहा है, तो x direction में velocity यह होगी, उपर जा रहा है, तो y direction की velocity ऐसे होगी, जब यह नीचे आ रहा होगा, तो x की तो ऐसी होगी, लेकिन y वाली velocity नीचे आ जाएगी, तो t की value अगर आप बहुत ज़्यादा बढ़ा दे एक्स डिरेक्शन में acceleration है नहीं, तो sx जो आएगा, यह किसके बरावर जाएगा, u cos theta into t, जो x direction में particle का displacement होगा, वो u cos theta into t आ जाएगा, इसी तरह से हम y direction में displacement देखें, s y, तो s y direction में गर हम देखें, s y direction में आ जाएगा, u y into t plus half of the a y into t square, तो s y की value आएगी, यह बरावर into t minus half gt square, जो s y होगा, वो u sin theta into t minus half gt square के बराव हो जाएगा, तो यहां से s x आ जाएगा, s y आ जाएगा, v x आ जाएगा, v y आ जाएगा, तो अलग-अलग parameters हम निकाल सकते हैं, अगर हम इस बात को summarize करें, तो galileo के statement ने क्या किया, galileo के statement यह काम किया, कि जो एक card motion था, उस card motion को दो state line motion में तोड़ दिया, एक x direction में particle जा रहा है, x direction की अलग analysis कर दी, y direction की अलग analysis कर दी, y direction का जो motion था, वो अलग हो गया, x का अलग हो गया, जहां जरूरत पड़ेगी हम x y को, मतलब x और y में velocity आपको पता चलगी, तो net velocity जैसे आपको चाहिए, तो under root vx square plus vy square कर देंगे, यह net displacement चाहिए, तो under root sx square plus s y square कर रहेंगे, तो गैलीलियो के motion ने, गैलीलियो के statement था, उसने यही काम किया, कि जो velocity की value थी, जो motion था, उसको दो state line motion में, इस statement ने हमें motion को तोड़ दिया, तो अब क्या है कि जो यह गैलीलियो का statement था, इसको use करते हुए, हम लोग तरह-तरह के formula बनाएंगे, एक time of flight का formula बनाएंगे, एक range का बनाएंगे, एक maximum height का बनाएंगे, angle का बनाएंगे, theta और उसमें relation निकालेंगे, कई सारी चीज़े अब हम लोग discuss करने जारेंगे, कई सार maximum height, इसको हम h बोलते हैं और यह maximum height है, यह जो distance है, r, इसको हम horizontal range कहते हैं और यहां से यहां तक का time है, that is called time of flight, तो यहां पर हम h जो है, इसका नाम रखेंगे maximum height, h का naam है maximum height, r का naam है horizontal range r जो है horizontal range है, और t जो है, capital T जो है, it is time of flight, h जो है maximum height है, r horizontal range है, और t जो है वो time of flight है, तो अब हम h, r और t इन तीनों की value निकालने जा रहे हैं, h, r और t की value निकालेंगे, तो जैसे कुछ-कुछ यहां पर बाते आती हैं, जो आप मेरे साथ सोचेंगे, तो ज़्यादा अच्छे से feel कर पाएंगे इसको, तो यह जो बाते आती हैं, यह क्या-क्या बाते आती हैं, इसको समझेगा, पहले तो यह है, कि जैसे मैं यह खास point लूँ, तो इस खास point पर क्या-क्या 0 होगा, पार्टिकल को मैंने फेका, और फेकने के तुरंत बात अगर आप देखें, तो यहां पर हमारे पास 6 terms होते हैं, 6 terms होते हैं, AX, AY, VX, VY, SX, SY, यह 6 terms पर पुरा यह projectile motion खेलेगा, तो यह जो 6 terms जाएं, AX, AY, VX, VY, SX, XY, तो अगर आप यहां पर देखें, तो इस जिगा पर क्या-क्या 0 होंगे, तो आप ध्यान से देखें, यहां पर पार्टिकल आपने फेका है, तो SX और SY यहां 0 होजाएगा VX और VY यहां पर आएंगे, VX आएगा U cos theta, VY आएगा U sin theta, AX तो हमेशा ही 0 होता है, और AY minus G के बराबर जाएगा, अगर मैं यह वाला point देखू, यह वाला point देखू, तो इस point पर क्या-क्या 0 होगा, इस point पर देखें, AX तो हरज में हमेशा 0 रहता ही है, AY minus G के बराबर होगा, VX, X direction की velocity तो हमेशा fix होती है, X direction में तो velocity बदलती ही नहीं, U cos theta के बराबर होती है, अभी बताया, VY यहां पर 0 होगा, इस जगहां पर VY 0 होगा, क्योंकि देखें, यह पार्टिकल है से गया, गुंते गुंते, velocity इस समय होरिजन्टल हो चुकी है, तो इस समय गर होर velocity का Y component 0 होगा, इस जगह पर देखें, तो यहां पर AX तो हमेशा ही 0 होता है, यहां पर displacement का Y component 0 होगा, displacement का Y component, क्योंकि पार्टिकल जितना, 10 मीटर उपर गया था, 10 मीटर नीचे भी आ गया ना, तो Y direction में जो इसका displacement है, बताए 0 होगा, X में तो होगा displacement, लेकिन Y direction का जो displacement है, 0 के बराबर हो गया, तो S Y के value 0 के बराबर हो गई, तो इस तरह से अलग-अलग point पर अगर आप देखेंगे, तो कोई ने कोई value 0 अलग आप चाती है, और उसी 0 का use करके, हम लोग जो अलग-अलग point पर जो formula होते हैं, उन formula को हम derive करेंगे, ठीक है, जैसे, सबसे पहले मैं derive कर करने के लिए इस point से, इस point तक equation लगाता हूँ, S Y is equal to U Y into T plus half of the A Y into T square, मुझे formula का derivation करना है, यहाँ से यहाँ तक, तो अब देखें, यहाँ से यहाँ तक अगर देखा जाए, तो S Y जो है, वो 0 हो जाएगा, U Y को मैं U Y ही कर देता हूँ, और यहाँ से यहाँ तक का time जो है, वो capital T, यह नि time of flight होई चुका है, A Y minus G हो जाएगा, यह capital T square हो जाएगा, और अगर हम इसको solve करें, तो 1 T से 1 T चला जाएगा, और यहाँ पर हमें लेगा क्या, एक T से अगर एक T यहाँ से चला जाएगा, तो T कितना जाएगा, 2 U Y जी या इसी कहूं 2 U sin Theta Y, जी भी बोल सकते हैं, यह बन गया time of flight का formula, यह आपको याद रखना है, यह formula आपको याद रखना है, कि जब कोई हम ऐसे पत्थर फेगेंगे, ऐसे तिरशा मिरशा जैसे भी एंगल पर तो उसको जो समय लगेगा, हवा में उसके उड़ने का जो time होगा, वो time 2 U sin Theta Y, जी के बराबर हो जाएगा, जहाँ थीटा एंगल प्रोजेक्शन है, तो यह time of flight होगे, अब यहाँ पर एक बात आती है, कि भाई यह किस Theta के लिए time of flight maximum होगा, तो भाई थीटा जब 90 होता है, तभी sin Theta maximum होता है, तो थीटा अगर 90 होगा, तो यह time of flight maximum होगा, लेकिन इसमें एक प्रोब्लम है, टेक्निकल प्रोब्लम यह है, कि अगर मैं Theta 90 कर देता हूँ, तो थीटा 90 करने का मतलब है कि पार्टिकल को मैंने सिधे ही प्यक दिया, सिधे ही प्यक दिया ठीक है, वैसे maximum time of flight 2 U by G होगा, थीटा 90 होगा, sin 91 हो जाएगा, लेकिन जब भी maximum होगा, तो उस case में फिर पार्टिकल तरिछा आपको ठेटने की ज़र दें, फिर उस सीधा ऐसे उपर जाएगा और नीचे आजएगा, तो खैक मैं maximum time of flight, थीटा बराबर 90 होगा, लेकिन उस स up to y square is equal to U i square twice of the ay into sh. यह लगा रहा हूंत, अब देखेगा, यहाँ से यहा पँचा, तो final velocity y direction में गर देखा जाये, तो यहाँ पर पार्टिकल ऐसे जा रहा है, और गे इसे जा रहा था, जाते यहाते, ऐसे ओ गया, तो यहाँ पर y direction की velocity zero हो जाएगी, इसका मतलब यह है कि H की वैलू कितनी आ जाएगी U i square upon 2G यह H की वैलू आ जाएगी और यह जो U i आएगा हम इसकी वैलू जाते हैं U sin theta इसी H को हम U square sin square theta upon 2G कर देंगे जो H आएगा वह U square sin square theta upon 2G हो जाएग तो यह max height का formula याद करना है इसमें भी बात है, थीटा आप 90 करोगे, तो H maximum हो जाएगा, लेकिन अगर थीटा 90 करोगे, तो फिर पार्टिकलिस स्टेट लाइन में जाएगा, वैस सब से ज्यादा ज्यादा हो चाहिए का हो जाएगा, तो ऐसे फैक होगे, तब ही तो maximum height पर जाएगा न, अगर तिर्शा फ इस पॉइंट से इस पॉइंट तक मैं ये equation लगाँगा, SX is equal to UX into T plus half of the AX into T square, यहाँ से यहाँ तक लगाने जा रहा हूँ मैं, तो अब जैसे यहाँ से यहाँ तक देखेंगे, तो जो total time होगा, वो time of flight के बराबर हो जाएगा, तो अब मैं यहाँ से SX जो है, SX, X direction के इस 2UY by G, और AX तो कहाँ जिरो ही होता है हरमेशा ही, ठीक है, तो यहाँ से अगर हम देखेंगे, तो R की जो value आएगी, R, यह बराबर हो जाएगी 2UX, UY by G, यह range का एट फार्मुला बन जाएगा, यह तीन फार्मुले आपको याद रखने है, 2U sin theta by G, time of flight होता है, maximum rate होते ही U square sine square theta by 2G, और जो range आता है, वो 2UX, UY by G के बराब जाता है, कई बार ही होता है कि UX, UY नहीं दिया रहता है, theta दिया रहता है, theta के term में अन्सों चाहिए, तो इसी को मैं तबहा simplify कर लो, simplify करूंगा, तो यह हो जाएगा 2 by G, UX की जगा हो जाएगा U cos theta, और UY की जगा हो जा जाता है, तो यहाँ है 2 sin theta cos theta, तो यह हो जाएगा U square sin 2 theta by G, यह भी फार्मूला है, वो 2 sin theta cos theta by G है, वो sin 2 theta, sorry, जो 2 sin theta cos theta है, वो sin 2 theta हो जाएगा, तो range का एक और यहाँ पर आ गया, U square sin 2 theta by G, ठीक है, नहीं तक आप इसको समझ लीजेए, तो यह range के formula हो गए, range के दो formula होगे, maximum height के भी दो formula है, time of light के भी दो formula है, मनने UI by G, यह U sin theta by G लिखे, अब इसके अंतर एक बड़ इंट्रेस्टिंग सी बात आती है, कि range किस theta के लिए maximum होगी, देखे, range किस theta के लिए maximum होगी, अगर हमें यह पता लगाना है, तो sin 2 theta को हमें अधिक सदिक करना पड पड़ेगा, और 2 theta अधिक सदिक करना पड़ेगा, तो 2 theta 90 होजाएगा, तो theta 45 degree होजाएगा, यानि कि range maximum तब होती है, जब angle of projection 45 degree होता है, यह बड़ इंपॉर्टेंट बात है, इस बात को में लोट कर देता हूँ, the range is maximum for a given speed, the range is maximum for a given speed if angle of projection is 45 degree, अगर angle of projection 45 degree होता है, तो range होती ही, वो maximum होजाती है, ठीक है, maximum range की value है जाती है, अगर angle of, यह बहीं देखो, मैं range से बड़े से बड़ा करना चाहता हूँ, तो sine 2 theta को बड़े से बड़ा करना पड़ेगा, sine 2 theta 90 करना पड़ेगा, theta 90 करेंगे, 2 theta 90 करेंगे, theta 40, वैसे भी सोजो, अगर आप इस बात को सोचो, कि अगर आप किसी पत्थर को अधिक सधिक दूर फेकना चाहते हैं, तो कुछ ऐसे करके फेकते हैं हम लोग, ऐसे करके फेकते हैं तो लगभा 45 पे, अधिक सधिक उचाही तक फेकना चाहते हैं, तो जो range होता है, यहाँ पर range से जुड़ी हुई, जो मैं यही पर take up करना पसंद करूँगा, यही पर आपको बता हूँगा, यह इस तरफ मैं delete कर, मतलब उटा दे रहा हूँ, बड़ इंट्रेस्टिंग बात है, range से जुड़ी हुई, जिस पर सवाल बनते रहते हैं, लगातार बनते रहते हैं, यहाँ परोगाद डिसकस करनी जरूरी है, जैसे range से जुड़ी एक यह बात होती है, जैसे माल लीजे, कि हमने एक term लिया, u square sin to 90 minus theta कर दिया, जैसे range आती तो यहाँ theta था, उस theta की जब उठा के मैंने 90 minus theta कर दिया, तो अब इसी चीज को मैं ऐसे भी लेख सकते है, u square by g, ठीक है, और यह हो जाएगा sin 180 minus 2 theta, sin 180 minus 2 theta जो जाएगा, वो sin 2 theta हो जाएगा, तो यह हो जाएगा u square upon g into sin 2 theta, और यह range हो जाएगी, कहना कह चाहता हूँ मैं, कह यह चाहता हूँ, कि अगर angle of projection theta हो, या 90 minus theta हो, देखो, दोनों case में result same हो, तो अगर angle of projection theta हो, या 90 minus theta हो, दोनों के लिए range same होगे, यानि कि अगर मालों, जो range 30 degree के लिए आ रही, वही range आएगी 60 degree के लिए, जो range 37 degree के लिए आ रही, वही range आजाएगी 53 degree के लिए, जो 20 degree के आरे वही रेंज है वो 70 डिगरी के लिए आजाएगी यानि कि थीटा और 90 मैनेस थीटा के लिए जो रेंज की वेलू आती है वो सेम आती है तो इस बात को मैं नोट भी कर रहा हूं ये काम की चीज है for a given speed of projection for a given speed of projection range is same for theta and 90 मैनेस थीटा speed of projection अगर आप सेम रखते हैं तो range होती है थीटा और 90 मैनेस थीटा के लिए बड़ा बड़ा आती है ठीक है ये एक result आ गया काम की बात है इसका अभी सवालों में इस्तेमाल होता है एक और इसके अंदर काम की बात आती है height और maximum height और range में relation तो देखना ज़रा ध्यान से मैं यही पर लिख देना हूँ relation maximum height जो थी वो कितनी थी u square sin square theta upon 2g जो range आई थी वो यह आई थी u square sin 2 theta upon g अगर मैं इसको divide कर दूँ h से r को divide कर दूँ तो देखे क्या होगा u square से u square कर जाएगा g से g कर जाएगा sin 2 theta को मैं लिखूंगा 2 sin theta cos theta तो एक sin theta भी कर जाएगा और 8 bit करने के पाद अगर मैं divide करूंगा न तो यह value जो आती ही वो tan theta by 4 आ जाती है मतलब maximum height और range के बीच का यह जो relationship है यह भी आपको याद रखना है यह भी एक formula है maximum height और range अगर h maximum height है और range र है time of light, maximum height और बहुत सारी चीज़ें बदाई उसको apply करते हैं कुछ सवाल करके देखते हैं तो जैसे माल लिजे कि हमने इस particle को project किया है 50 meter per second से और जो angle है वो 37 degree के बरापर है तो इसमें सबसे पहला जो सवाल बनता है कि बहुत बेसिक जो formula based question होता है वो करते हैं find t h and r t का मतलब time of light, h का मतलब maximize, r मतलब ring ये तीन चीज़ें आपको निकालनी है दो मिनिट का pause लेके value निकालिए फिर मेरे साथ solution देखिए तो अगर मुझे time of light निकालना है तो time of light जो आएगा वो याएगा 2 u sin theta भाई जी ये time of light है u की value कितनी है, u की value 50 है theta 37 है, sin 37 हो जाएगा 3 by 5 g की value 10 हो जाएगी 0 से 0 चला जाएगा 5 से 5 और ये हो जाएगा 6 second ये दो अगर time of light है कोई बाप नही time of light पूचा था अब maximum height पूचा है तो maximum height कितनी आ जाएगी इसकी maximum height जो आएगी वात ही u square sin square theta upon 2 g ये maximum height आती है u की value कितनी है, 50 ठीक है, ये 50 का स्कार theta 37 है, sin 37 हो जाएगा 3 by 5 3 by 5 का स्कार अपन 2 into 10, याँ जाएगा इसको जड़ा solve करो जाएगा solve करो जाएगा 50 into 50 into 9 upon 20 into 5 into 5 3 by 5 का स्कार होगा 5 into 5 तो अभी क्या है कि 1 0 तो इससे में उड़ा देता हूँ 1 5 इस 5 से उड़ा देता हूँ और ये 5 और 2 multiply हो कि 10 हो जाएगा और ये 1 0 और चला जाएगा तो ये कितना बचेगा, ये 45 बचेगा 45 मिटर हो जाएगा एक वर और कल्कुलेशन चेक कर लिया जाए 50 का स्कार तो 50 into 50 into 9 upon 5 into 5 upon 2 G तो 2 G 20 हो गया अब 1 0 तो इससे चला गया एक 5 इससे चला गया ये 50 उड़ गया 5 into 2 10 हो जाएगा 10 से 1 0 चला जाएगा तो ये 45 मिटर हो गया अब तो मैक्समाइड 45 मिटर हो गया अब उसके बाद इसके अंदर कहरें रेंज बताओ तो रेंज होगा U square sin 2 theta upon G तो इसको हम simplify करेंगे तो ये हो गया 50 का square और sin 2 theta को मैं लेख सकता हूँ 2 sin theta cos theta by G ये चाहेगा अब इसको मैं आपर simplify करूँगा ये हो जाहेगा 50 into 50 into 2 into 3 into 4 upon 10 इदर 5 मतलब sin 37 3 by 5 cos 37 4 by 5 देखो कट पिट रहा है कुछ एक 0 से एक 0 चला गया एक 5 से एक 5 चला गया और एक 5 और जाएगा ये 10 हो जाएगा और ये 12 into 2 12 into 2 24 और 24 into 10 तेड़ाएगा 240 मीटर ये हो जाएगा फिर से बर चेक कर लेते calculation 15 15 into 2 into 3 by 5 into 4 by 5 आपांच जी एक 0 से एक 0 गया एक 5 से 5 गया उसने इसको काड़ दिया थे अंदस हो गया ये 4 into 3 12 into 2 24 into 2 40 मीटर ये तो इस तरह से हम लोग इसका maximum height time of light देज ये निकाल सकते हैं ठीक है अब इसमें और भी सवाल बंते हैं ये तो basic fundamental पर base question हो गया अब इसमें कुछ और सवाल हम लोग करते हैं questions के अगर हम practice करेंगे इसी question के अंदर एक question बनता है find the x and y components of velocity x and y components of velocity x and y components of velocity velocity के x और y जो component है या x y component के बजा हम भी कैसे सकते हैं horizontal vertical component है तो find the x and y components of velocity when at t is equal to one second जब एक second बीच चुका है तो आपको velocity का x और velocity का y component पता लगाना है ठीक है तो एक बाद तो ये समझें कि velocity का x component तो कभी बदला ही नहीं projectile motion में x component तो y का भी रहता है तो velocity का x component था वो जो शुरू में था वही बाद में भी रहेगा तो शुरू में x component कितना था वी x जो होगा वो ux के बराबर हो जाएगा ux की value आएगी 50 cos 37 50 cos 37 तो यह हो जाएगा 50 into 4 by 5 तो यह हो जाएगा 40 meter per second x component का तो कोई tension ही नहीं है x component तो जो है वो 40 meter per second के बराबर ही जाएगा जो y component होगा वो बदलता है y component जो है वो समय के साथ बदलता है तो y component जो है अगर वो में लिखना चाहूँ तो velocity का जो y component होगा v y कि किसके बराबर हो जाएगा u y plus a y into t u y की जो value आजाएगी u y कितना जाएगा u y जाएगा 50 sin 37 plus a y है minus 10 और time इन्हों ने 1 second बोला ही है एक ही second बोला है तो 50 sin 37 से नहीं हो जाएगा 30 minus 10 ये 20 के बराबर हो जाएगा ठीक है तो 1 second बाद इसी ये जो पार्टिकल जा रहा है इस पार्टिकल की 1 second बाद अगर हम देखेंगे तो 1 second बाद velocity का x component तो जो था वही का वही रहेगा 40 जो velocity का y component है वो बदल के 20 हो जाएगा एक सेकंड बाद तो 1 second के बाद velocity के x और y component जो है x component तो बदला हो गाई नहीं x component वैसे का वैसा रहेगा लेकिन जो y component है वो हर second 10 कम होगा क्योंकि y direction में जो acceleration है 10 meter per second square है तो y component तो हर second में 10 कम हो जाएगा जो x component होगा वो जो है नहीं उसमें कोई बदलाव नहीं होगा y component जो है वो हर second में उसकी value 10 के बराबर कम हो जाएगा तो ये वी वाई जो है ये 20 के बराबर आगया ठिक इसी के अंदर एक और इसी question का एक और पार्ट बनता है तो वो question में लिख दे रहा हूँ पर उसका solution अंब बताता हूँ Find the angle made by velocity with horizontal find the angle made by velocity with horizontal at t is equal to one second तो velocity horizontal से t बराबर one second पर कितना angle बना रही होगी तो horizontal से जो velocity angle बना रही होगी अगर उस angle को आप ध्यान से देखे तो जैसे यहाँ वहाँ पर बना हुआ है मैं यहाँ बना दे रहा हूँ उस velocity का जो x component था वो 40 था उस velocity का y component जो था वो 20 था अब अगर उस velocity का मुझे angle चाहिए horizontal से तो उस angle को मैं alpha माल लिता हूँ तो x component उसका 40 है y component 20 है तो यहाँ से अगर आप देखें तो tan alpha की जो value आजाएगी that will be equal to 20 upon 40 यह 1 by 2 हो जाएगा alpha जो आएगा that will be equal to tan inverse 1 by 2 यह alpha की value हो जाएगी तो इस तरह से हम लोग x component velocity का x component displacement का x component भी चाहें तो निकाल सकते हैं time of light निकाल सकते हैं maximum height निकाल सकते हैं range निकाल सकते हैं तरह तरह की चीज़ें हम लोग यहाँ से calculate करके निकाल सकते हैं देखें अगर बहुत बहुतरीन सवाल लेके आया है एक particle है project किया गया है और जो इसकी velocity है वो है 30 i cap प्लस 50 j cap यह इसकी initial velocity है और हमने इस direction को x direction मान लिया है और इस direction को मैंने y मान लिया है तो यह x direction हो गया यह y direction हो गया और velocity आगे 30 i cap प्लस 50 j cap यह velocity की value आगे अब इसके अंदर क्या है कि हमें यह बताना है कई सारे से जुड़े में सवाल में है आप चे पुछने जा रहा हूँ पहला तो सवाल भाई है जो पिछले case में था find the value of find t h and r time of light बताओ maximum height बताओ range बताओ यह तीन चीज़े निकल नहीं तो यह जो तीन चीज़े निकालने के लिए तो फटा फटा हम लोग formula लगाएंगे अब इसमें चुकि हमें velocity जो है उसे theta नहीं दिया हुआ theta की जरूद भी नहीं है velocity हमें जुदी गई है उसके दोनों component हमें already पता है x component y component दोनों already पता है तो time applied तो देखो फट से आगया 2 ui by g ui जो है इसकी value कितनी हो गई पचास और g वो hit 10 हो गया तो यह कितना जाएगा दस सेक्ट इसका उड़े अनकाल हवा में उड़ने का जो time है वो दस सेक्ट आगया है तो इसकी जो maximum height निकलना चाहते है तो इसी की जो maximum height आएगी वो किसके बरबर आएगी ui square upon 2g तो ui जो है y direction की velocity है 50 तो 50 का square upon 2 into 10 0 चला जाएगा और यह 125 meter आजाएगा 125 meter निकालना है range तो range निकालना है तो range हो जाएगा 2 ux ui भाई जी तो यह 2 ux x direction में velocity है 30 और y direction में velocity है इसकी 50 भाई 10 यह solve करने पे हो जाएगा 300 meter तो खेर हम लोग maximum height range time of flight यह सारी चीज़े निकाल सकते है ठीक है अभी इसके अंदर और भी सवाल बनते है तरह तरह के सवाल बनते है इसके अंदर एक सवाल यह बनता है प्रैक्टिस के लिए मैं दे रहूँ इसी पर बेज़ अगला question जो बन रहा है इसी इसी पर बेज़ड है वो यह है, find the angle made by velocity find the angle made by velocity with horizontal at t is equal to 2 seconds जब घड़ी में 2 seconds मतलब पत्थर फेकने के 2 seconds के बाद यह जो प्रजेक्टाइल है यह horizontal के साथ कितना अंगल बना रहा है आपको बताना है तो जब आप इस प्रजेक्टाइल को फेकेंगे तो फेकने में खास बात इसकी यही है कि जो x direction की velocity है वो तो कभी बदलती ही नहीं आज दिन तक नहीं बदली तो आज भी नहीं बदलेगी तो x direction की जो velocity है वो तो वही की वही बनी रहेगी जो 3, 3 कितनी 30 बदलाओ आएगा लेकिन y direction की velocity में आएगा x direction की velocity में कोई बदलाओ नहीं आएगा तो अगर हम y direction की velocity निकालना चाहें जैसे इस question को मैं सब्सक्राइब जब भी मैं question देता हूँ तो आप एक दो मिनिट का समयले के पहले अगर मैं देखूँ तो वी बाई प्लस एवाई को टी वी बाई हमें पता लगाना है यू आई जो आएगा या आया था 50 एवाई है माइनस 10 तो या आजाएगा 30 तो वी बाई 30 आगया और वी एक्स को 30 पहले से ही था तो बड़ा इंट्रेस्टिंग समाल हो गया वी एक्स पहले से 30 था और दो सेकेंड के बाद जो वेलासिटी का वाई कंपरिंट है वो भी 30 आ गया खतम बात अब अगर किसी वेक्टर के दोनों इस दोनों इस अगर 30 30 आ रहे है तो यह कितना हो जागा तो यही पार्टिकल, जब नीचे उतरते समय यहां पर होगा न, तो उस समय भी यह horizontal से उतना ही angle बना रहा होगा, क्योंकि उस समय देखो, x direction में 30 होगा, और y में 30 ही आएगा, पर downward direction में आएगा न, सेम हाइट पर सबकुछ सेम रहता है, तो जैसे जब ऊपर जा रहा था, तो y direction की velocity इस हाइट पर 30 थी, जब नीचे आ रहा होगा, तो इस पर भी 30 रहेगी, लेकिन downward direction रहेगी, तो दो बार ऐसा होगा, कि यह angle pathology degree horizontal से बनाएगा, यह एक बार यहां बनाएगा, यहां से यहां से यहां से यहां तक का time मैं निकाल सकता हूँ, देखे, यहां से यहां से यहां तक का time मैं निकाला 2 second बताये था, यहां से यहां तक का time था 10 second, तो यहां से यहां तक का time 8 second हो जाएगा, तो एक बार 8 second के बाद भी horizontal से 45 ठीक है तो इस तरह से projectile motion के अंदर हम लोग तरह-तरह की situation होती हैं उनसे जुड़ेवे सवाल करते हैं और तरह-तरह के सवाल इसमें बनते रहते हैं एक और सवाल में आपको दिरे जा रहा हूँ इसी projectile motion से जुड़ा हुआ है गुट सवाल यह है कि यह जो प्रजेक्ट टाइल है मैंने इसको प्रजेक्ट किया U-speed से थीटा अंगल में U-speed और थीटा अंगल में प्रजेक्ट किया मैंने अब इसके अंदर एक सवाल यह बनता है Quescion यह है find the time when speed, find the time when speed, when velocity of the particle, find the time when velocity of the particle is perpendicular to initial velocity. कहने का मतलब यह है, कि वही आपने यू वेलास्टी से फिका, यू वेलास्टी से पार्टिकल को फिका, तो आपको वो समय बताना है, जितने समय के बाद वेलास्टी इनिशल वेलास्टी की परपेंडिकुलर हो जाएगी, ठीक है, जैसे अभी वेलास्टी इस तरह से है, और फिर उसके बाद कुछ समय के बाद यह पार्टिकलर से घुमता हो जाएगा, तो वेलास्टी इनिशल के परपेंडिकुलर हो जाएगी, तो वो समय बताना जिससे कि initial velocity के वह perpendicular होजाए, तो वो समय आपको बताना है, कि जब velocity initial velocity के परफेंडिकुलर होजाए, ऐसा बोर्ड रब करलू, सबसे अच्छी शर्थ ही होती है, कोई भी दो वेक्टरS है, तो उनकी सबसे अच्छी शर्थ पर्पेंडिकुलर की यह होती है कि वो दोनों वेक्टर का डॉट पोड़क्ट जीरु आ जाता है, अगर अमें पर्पेंडिकुलर की पैचान करनी है, तो उसमें डॉट पोड़क्ट जीरु आता है, तो जैसे माल लेजिए ऐसे जा रहा है, सबसे अच्छी प्रण जीन्व करता हूं इस कुर्णीision इसकी अगर के बाद अगर मैं इसकी विलस्टी लिखना चाहता हूँ तो टी टायू तो टी टाइम के बाद विलस्टी अगे इनिशल वेलस्थीर यह कोई और के लौस्ध म्डॉसित ऑट प्ल्स जिए M इंटो आई-कैप प्लस यू साइन थीटा माइनस जीटी इंटो जेकाफ ये वेलासिटी आ गई अब हुम अगर वेलासिटी हमें चाहिए कि बही परपिंडिकुलर हो जाए तो परपिंडिकुलर की शर्त यही होती है कि हम V.U जिरो करते हैं तो अगर हम V.U निकालेंगे तो यहां जाएगा U cos theta into i cap plus U sin theta into j cap dot of U cos theta into i cap plus U sin theta minus gt into j cap यहां जाएगा V.U अगर मैं निकालूंगा तो हमें यही तो चाहिए ना कि initial और final perpendicular हो जाएगा और perpendicular vectors का dot product 0 होता है तो V.U 0 के पराब हो जाएगा अच्छा dot के अंतर एक आप यह भी जानते होंगे कि i वाला i से multiply जाता है j वाला j से तो जब आप इन दोनों का dot लेंगे तो i dot i 1 हो जाएगा और यह हो जाएगा u cos theta का whole square फिर इसके साथ i वाला i से होता है multiply जे वाला j से के वाला k से तो इसके साथ अगर करेंगे तो यह हो जाएगा u sin theta into u sin theta minus gt यह हो गया है u sin theta into u sin theta minus gt हो गया अब इसको solve किया जाए 0 is equal to जाएगा u square cos square theta plus u square sin square theta minus u sin theta into gt यह हो जाएगा दियान से देखें u square यहां common होगा cos square theta plus sin square theta 1 हो गया तो यहां पर हो जाएगा u sin theta into gt is equal to u square sin square theta plus cos तो एक u से q कट जाएगा और time की value आजाएगी u upon g sin theta यह time आजाएगा तो जब घड़ी में time मतलब यह फेकने के इतने समय के बाद जो time आएगा वो u upon g sin theta के बढ़ा पुरू चाहेगा एक यह इसका method हो गया इसको note कर ले तो मैं दूसरा method सिखाता हूँ अब इसका दूसरा method समझें यह तो मतलब systematic तरीका था बढ़िया तरीका था कि हमें हर कभी भी perpendicular का कोई सवाल आएगा दोनों को vector form में लिखके dot product zero करके solve कर लेंगे अब इसको करने का एक महीम तरीका है जिसके अंदर हम Galilio का statement use करेंगे और Galilio का statement बहुत बारीकी से use करेंगे मतलब एक ही line में हम कर लेंगे पूरे सवाल को लेकिन Galilio के statement की बहुत बढ़िया सी समझ हमारे अंदर अगर अगे तो बहुती fine अगर understanding है देखे मैं ऐसा अगर कहूँ Galilio का statement में किसी भी direction में लगा सकता हूँ तो इस direction में Galilio का statement अप्लाई करता हूँ इस direction में यह जो direction है न इस direction में Galilio का statement अप्लाई करता हूँ तो इस direction में अगर मैं अप्लाई करूँगा V is equal to U plus ET समझेगा इस इस direction में आप Galileo का statement apply कर सकते हैं तो अगर मैं इसमें V is equal to U plus 80 लगाऊंगा तो देखें वैसे तो acceleration G होता है लेकिन इस G का इस direction में जो component आएगा इस G का इस direction में जो component आएगा इस जी का इस direction में जो component आएगा यह थीटा है ना यह 90 minus theta हो जाएगा तो इसके perpendicular है तो इस direction उसका component आएगा तो final velocity तो होगई 0 इस direction में initial velocity इस direction में यू है और acceleration इस direction में G sin theta है into t तो time के value यहां से U upon G sin theta जाएगा वह हम इस direction में V बराबर U plus 80 लिख सकते हैं तो हमारी मर्जी है तो हमने इस direction में लिखना पसंद किया final velocity इस line के perpendicular है तो perpendicular है तो इस line के लोग final velocity 0 आगे इस line के लोग acceleration जो आएगा वो जी है वैसे तो जी होता है लेकिन इदर आजाएगा G sin theta final velocity 0 हो गई initial इस line के लोग यू थी तो U minus G sin theta into t तो t के value आगे U upon G sin theta